हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel exchange 22 prediction 2 में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mumbai Indian versus Punjab Kings के मध्य जो वीवो सॉरी TATA IPL का जो मैच खेले जाने वाला है उसकी PREDICTION के बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों ये अपना टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना। और दोस्तों Exchange22 application की जो डाउनलोड लिंक है वो आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन की हुई मिल जाएगी। और दोस्तों जो टेलीग्राम चैनल है इसका लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, हमारे नाम पे दोस्तों बहुत सारे फेक चैनल्स बन चुके हैं जो कि दोस्तों Exchange22 application की जो PREDICTION है बाय सेल की, उसके लिए आपसे पेड मांग रहे हैं, वो हमारे नाम पे पैसा मांग रहे हैं। तो दोस्तों ऐसे लोगों से आप बचो और मेक श्योर कंफर्म करो कि ये हमारा रियल टेलीग्राम चैनल है। इस रियल जो टेलीग्राम चैनल है उसका ये है मतलब प्रूफ, यहाँ पर @cric11p आपको सिंपल में मिलेगा। आप @cric11p लगाओ, 4.9 के subscriber है। और एक मैसेज भी मैंने लगाया हुआ है कि guys it's our second YouTube channel जो पिन करके रखा हुआ है, तो आपको ये चीज़ देखनी है, उसके बाद ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो में और बात कर लेते हैं मैच के बारे में। दोस्तों रही बात गिव अवे की, देखो गिव अवे की पेमेंट यूज़र्स को मिल रही है, सभी यूज़र्स को मिल रही है। बहुत सारे यूज़र पहले बच गए थे, मैंने एक दिन बोला था कि इस टाइम से पहले पहले मेरे को फैंसी नेम दे दो, उसके बाद मैसेज मत करना। बहुत सारे पहले के यूज़र बचे हुए हैं 4-5 जो कि मैसेज कर रहे हैं रेगुलर कि भाई मेरे को पेमेंट नहीं मिला, मेरे को पेमेंट नहीं मिला। तो ऐसे यूज़र दूसरे यूज़र को भी बहका रहे हैं कि भाई ये पेमेंट नहीं देता, ये नहीं देता। पेमेंट सबको मिल रहा है। अभी 14वां और 21वें मैच का पेमेंट बचा हुआ है, वो मैंने फैंसी नेम जो कंपनी के अंदर मैंने जो है सेंड करके रखा हुआ है। 24 घंटे से 48 घंटे के बीच बीच में आपको वो पेमेंट रिसीव हो जाएगा। जैसे रिसीव होगा मैं प्रूफ भी आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है ना। तो गिव में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको सबसे पहले जो टॉप 5 यूज़र है जिनको कमेंट करना है, जिनके टॉप 5 यूज़र के कमेंट होंगे वो मैं आपको मतलब वो आपको करने हैं। और जो मैच का 21वें मैच का जो मैंने 22वें मैच का जो PREDICTION वीडियो बनाया था वो यूज़र मैंने डिक्लेयर नहीं किया, तो वो मैं अभी डिक्लेयर कर दूंगा, ठीक है ना। अब देखो दोस्तों मुंबई की नैया जो संभाल के रखी है वो है सूर्य कुमार यादव, ठीक है ना। सूर्य कुमार यादव ने 100 पॉइंट 108 पॉइंट जब से वापसी किया तो अच्छा ही काम किया है, ठीक है ना, मतलब अच्छा स्कोर कर रहे हैं लगातार। और उसके बाद अगर हम बात करें दो फिफ्टियाँ भी मार चुके हैं। और तिलक वर्मा का देखो, तिलक वर्मा क्या होता है, ये स्कोर कर रहा है बंदा लगातार, स्कोर अच्छा स्कोर कर रहा है, बट इसके कैचेस ड्रॉप हैं, सभी मैचेस के अंदर इसको मौका दिया गया है। तो देखो जिस प्लेयर को मौका मिलेगा ना वो रन्स तो करेगा ही करेगा, 110% वो बाद में रन्स करने ही वाला है। सो अब कम कैचेस वगैरह ड्रॉप होंगे, जैसे कि शिमरन हेटमायर का कैच ड्रॉप हुआ था राजस्थान रॉयल्स और लखनऊ सुपर जायंट्स का जब मैच था तो कृणाल पांड्या ने वो कैच छोड़ा था, कैच नहीं वो मैं एक प्रकार से हम बोले मैच छोड़ा था, अगर वो कैच पकड़ लेते तो वो हेटमायर रन नहीं बनाता। तो वो तो डेफिनेटली कंफर्म होता है क्रिकेट के अंदर लगभग 10 में से 9 मैच में कि जिस प्लेयर का कैच छूट जाता है वो रन्स करता ही करता है। तो मुंबई और पंजाब का मैच मेरे को थोड़ा सा अच्छा लग रहा है इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग और प्रॉफिट के रिगार्डिंग मेरे को थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, ये मैच हमारे लिए अच्छा रह सकता है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, जॉनी बेयरस्टो जब से वापस किए इतना अच्छा फॉर्म में नहीं दिखाई दे रहे थे, अच्छे लय में दिखाई नहीं दे रहे हैं। सो मैच थोड़ा सा मतलब अच्छा लग रहा है मेरे को कि हम अच्छा प्रॉफिट इसमें कमा सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों, तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ से देखो तो मयंक अग्रवाल की अगर हम बात करें, जैसा कि अग्रवाल अभी तक 4 मैच में एक भी मैच में परफॉर्मेंस नहीं कर पाए, एक भी मैच में परफॉर्मेंस नहीं किया। शिखर धवन की अगर हम बात करें ठीक ठाक चल रहे हैं अभी तक, देखो ठीक ठाक चल रहे हैं, इतना भी हम प्रॉफिटेबल तरीका नहीं बोल सकते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें तो दोस्तों शिखर धवन भी इतना अच्छा ज़्यादा मतलब परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। पॉइंट्स के अकॉर्डिंग हम देखें तो शिखर धवन देखो लगभग दो हज़ार बाईस सौ पचास, उन्नीस सैंतालीस, थर्टी नाइन ऐसा पॉइंट दे पाए, मतलब प्रॉफिट बड़ा नहीं दिया क्योंकि इस रेट के अकॉर्डिंग तो आते हैं चालीस इकतालीस में तो मिलते ही मिलते हैं। अब देखो मुंबई की बॉलिंग लाइनअप की अगर हम बात करें, जयदेव उनादकट विकेट चटका रहे, जसप्रीत बुमराह विकेट चटका रहे, बेसिल थम्पी बीच में विकेट चटकाते हैं, मतलब स्टार्टिंग में इनकी पिटाई हो रही है अच्छी से। सो सबसे पहले अगर मैं दोस्तों बात करूँ मेन मेन हमें जो रिस्क लेना होगा वो देखो जॉनी बेयरस्टो रिस्की पिक है, मैं आपको बता दूँ रिस्की पिक है, किस क्या करना आपको ट्राई करना। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप जॉनी बेयरस्टो को रिस्की पिक बाय के रूप में ट्राई कर सकते हो और होल्ड के रूप में ट्राई कर सकते हो। रीजन मैं बताता हूँ, जॉनी बेयरस्टो लंबे टाइम तक फ्लॉप नहीं रहते हैं। जैसे कि दिल्ली के लिए वार्नर एक पहले मैच में चौदह बॉल में चार रन किया था, उसके बाद अच्छी इनिंग खेली थी। <coughs> तो जॉनी बेयरस्टो भी एक अच्छी इनिंग खेल सकते हैं, विकेट कीपिंग भी करते हैं, तो अच्छे पॉइंट्स हमें दे सकते हैं। जॉनी बेयरस्टो को बाय होल्ड के लिए ट्राई कर सकते हो। बाकी अगर मैं एक सजेशन और दूँ आपको तो देखो शिखर धवन ठीक प्लेयर है, अच्छा प्लेयर है, बट देखो मुंबई के खिलाफ जल्दी आउट होते हैं, मयंक अग्रवाल भी मुंबई के खिलाफ थोड़ा सा जल्दी आउट होते हैं, तो मयंक अग्रवाल को आप सेल के लिए ट्राई कर सकते हो। इतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है बट थोड़ा रिस्की है, देखो लंबे टाइम से फॉर्म में नहीं हो सकता, फॉर्म में आ जाए जैसे शुभमन गिल आए थे। तो मयंक अग्रवाल पे इन्वेस्टमेंट लेस करना, लेस इन्वेस्टमेंट इन सेल, ठीक है ना, सेल के लिए ट्राई करो बट इन्वेस्टमेंट लेस, ताकि जितना लॉस हो वो आप सह सको। शिखर धवन की अगर मैं बात करूँ तो देखो होल्ड के लिए ट्राई कर सकते हो। शिखर धवन अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, लगातार अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। शिखर धवन और जॉनी बेयरस्टो अगर गेम को खींचते हैं तो बाकी मयंक अग्रवाल के आउट होने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा बनते हैं, तो इनको आप सेल के लिए ट्राई कर सकते हो। लियाम लिविंगस्टन की अगर मैं बात करूँ तो देखो बॉलिंग बैटिंग दोनों में अच्छा काम कर रहे हैं, मिडल ऑर्डर में आके यही बैटिंग को संभालते हैं। तो मैं आपको एक बार बाय के लिए तो ट्राई करने का नहीं बोलूँगा, बट हाँ होल्ड के लिए मैं आपको जरूर सजेस्ट करूँगा कि आप होल्ड के लिए इनको ट्राई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें मुंबई की तरफ से, देखो मुंबई की तरफ से सूर्य कुमार यादव लगातार अच्छा काम कर रहे थे, ठीक है ना, ये एक प्लेयर अच्छा काम कर रहा था। और अब एक राइवलरी मैं आपको बता दूं जो मैंने एनालिसिस किया तो उसके अकॉर्डिंग रबाडा और रोहित शर्मा, इन दोनों का मतलब फेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। Rabada versus Rohit are are, ठीक है ना, बहुत ही ज़्यादा मतलब रबाडा रोहित शर्मा को अगर आउट करेगा तो वो रबाडा कर सकते हैं। बाकी इस सीजन रोहित शर्मा से इतना अच्छा परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला था, एक सत्तावन पॉइंट की अच्छी परफॉर्मेंस थी, उसके बाद बीस तीन बत्तीस ऐसा कुछ हमें परफॉर्मेंस देखने को मिला। सो रोहित शर्मा मेरे को थोड़ा सा लुक लाइक अच्छा लग रहा है, आउट होने का चांसेस थोड़ा ज़्यादा हो सकता है, तो रिस्क ले सकते हो रोहित शर्मा पे सेल का। एक बार हमने पहले भी रिस्क लिया था सेल का रोहित शर्मा का, तो हमारा प्रॉफिट हुआ था, अच्छा प्रॉफिट हुआ था, डबल मतलब अगर वो चालीस रुपये के थे तो उन्होंने बीस पॉइंट ही दिए थे, तो अच्छा प्रॉफिट हुआ था। सो रोहित शर्मा पे आप रिस्क ले सकते हो। बाकी अगर मैं बात करूँ ईशान किशन, तो देखो रबाडा लेफ्ट हैंडेड को भी बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, ईशान किशन के लिए भी खतरा पैदा हो सकता है, बट फिर भी मैं आपको सेल के लिए नहीं बोलूँगा। युवा प्लेयर है, देखो युवा प्लेयर का बॉल बाल आईपीएल में ज़्यादा, तो आप होल्ड के लिए सजेस्ट करता हूँ मैं आपको, होल्ड के लिए ट्राई करना और सेल में मत करना। सूर्य कुमार यादव मेरे को एक बार फिर से थोड़ा सा ईजिली मेरे को मतलब थोड़ा लग रहा है इंपॉर्टेंट सेल के लिए, पता नहीं क्यों ऐसी गट फीलिंग्स आ रही है कि रिस्की मतलब आप इनको सेल के लिए ट्राई कर सकते हो। सूर्य कुमार यादव ने लगातार तीन फिफ्टियाँ भी मारी हुई है ऐसी आईपीएल में, सो आप इस चीज़ का भी थोड़ा ध्यान रखना, क्योंकि सूर्य कुमार यादव ऐसा प्लेयर है अग्रेसिव और अग्रेशन के साथ खेलता है। सो देखो रिस्क मैं बताऊँ तो अस्सी परसेंट रिस्क है सेल के अंदर, ठीक है ना, तो उसके अकॉर्डिंग आप जा सकते हो। बट फिर भी मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि सेल के लिए ट्राई करो, हो सकता है रनआउट वगैरह हो जाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्लेयर पे जो अच्छी फीलिंग्स आती है वो रनआउट वगैरह कैसे भी करके आउट हो जाते हैं। तिलक वर्मा अगेन मैं आपको बोलूँगा इनको भी आप सेल के लिए ट्राई कर सकते हो। सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, रोहित शर्मा, ठीक है ना, इन तीनों को आप आउट कर सकते हो, मतलब सॉरी सेल कर सकते हो, आउट हो जाएंगे इजीली मेरे अकॉर्डिंग।
उसके बाद बुमराह को होल्ड के लिए ट्राई कर सकते हो और रबाडा को होल्ड के लिए ट्राई कर सकते हो। और उसके बाद अगर हम बात करें जो ये अरोरा है ना, जो एक नया गेंदबाज है, बहुत ज़्यादा शानदार प्रदर्शन किया वैभव अरोरा नहीं तो वैभव अरोरा को अगर ट्राई करना चाहो तो सेल के लिए कर सकते हो। अभी तक अगर मैं बात करूँ तो एक विकेट तक ये चटका सकते हैं इस मैच में। देखो रिस्क है, अगर रिस्क पास होता है तो हमारा डबल प्रॉफिट होने का चांस बचेगा, otherwise no loss no profit होगा। अगर दो विकेट चटका के तो लॉस होने का चांसेस बनेगा, बट मेरे अकॉर्डिंग दो विकेट चटकाना मुश्किल है। ओडेन स्मिथ की अगर मैं बात करूँ, इनको आप छब्बीस में अगर आपको बाय में मिले तो जरूर ट्राई करना। पंजाब के विकेट्स जल्दी गिरेंगे, एक दो छक्के भी लगाए तो ये अपने प्राइस के अकॉर्डिंग आ सकते हैं, और फील्डिंग में छक्के अच्छे से लेते हैं तो प्राइस के अकॉर्डिंग इजीली आ जाएंगे, और कुछ विकेट चटकाते तो प्रॉफिट भी दे जाएंगे। तो ओडेन स्मिथ थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहने वाला है बाय के मुकाबले, मतलब बाय के थ्रू अगर हम देखें तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुंबई की बॉलिंग स्ट्रॉन्ग और विकेट गिरेंगे जैसा कि मैंने आपको बताया है। सो उस केस को देखते हुए इंपॉर्टेंट बनता है ओडेन स्मिथ बाय के लिए। बाकी लिविंगस्टन बॉलिंग बैटिंग दोनों करता है, लिविंगस्टन को भी आप ट्राई कर सकते हो दोस्तों बाय और होल्ड के लिए। हिटिंग बहुत ज़्यादा शानदार देखने को मिली अभी तक। शाहरुख खान की अगर मैं बात करूँ, अभी स्टिल रिस्की लग रहा है मेरे को, तो आप इनको बाय सेल कुछ मत करना। अर्शदीप सिंह भी थोड़ा सा रिस्की है। और राहुल चार की अगर मैं बात करूँ, जो प्लेयर जिस टीम के सामने खेलता है, मतलब राहुल चार पहले मुंबई के सामने खेलते थे, अभी तक आप लोगो भी देख सकते हो मुंबई वाला ही है प्रिंट, सो मुंबई के खिलाफ खेलता तो जो टीम जिस टीम से दूसरी टीम में आता है तो परफॉर्मेंस करने का चांसेस बनता है। अब एक चीज़ आप नोट कर लो, बटलर 2015-16 में मुंबई के पास खेल रहा था, ठीक है ना, पंद्रह तक तो मेरे को याद है। उसके बाद जैसे ही राजस्थान में आया तो उसने अभी तक जितने भी अच्छे स्कोर किए वो लगभग मुंबई के खिलाफ किए हैं, और एक अच्छा स्कोर था जो कि हैदराबाद के खिलाफ था। सो राहुल चार हो सकता है मुंबई के खिलाफ दो विकेट चटका जाए। ये एक प्रकार का मतलब मैं आपको को इंसिडेंस बता रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है, क्योंकि अभी तक जितने प्लेयर को हमें देखने को, बाकी प्लेयर अच्छा है, परफॉर्मेंस कर सकता है, विकेट टेकर बन सकता है, तो दो विकेट तक भी चटका सकता है। बाकी होल्ड के लिए भी ट्राई करना चाहो तो राहुल चार को कर सकते हो। और उसके बाद जितेंद्र शर्मा की बात करें, सॉरी जितेश शर्मा की अगर हम बात करें तो बढ़िया प्लेयर है। देखो हिट हिटिंग के लिए प्रमोट करते हैं इनको, लंबे लंबे सिक्सेस मारने के लिए जाने जाते हैं। ये देखो डोमेस्टिक में जब खेलते थे तो बहुत ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन करते थे और मोस्ट प्रोबेबली हिटिंग के लिए जाना जाता है। स्पिन को बहुत अच्छा खेलते हैं, क्योंकि आपको पता है जितने भी इंडियन प्लेयर है, जो भी नए युवा प्लेयर है इंडियंस, वो स्पिन को अच्छा ही खेल रहे हैं। उसके बाद अगर हम बात करें डिवाल्ड ब्रेविस की, देखो डिवाल्ड ब्रेविस थोड़ा सा मेरे को सेफ लग रहा है, सेल के लिए आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो मुंबई के लिए। तिलक वर्मा, देखो चार प्लेयर मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, डिवाल्ड ब्रेविस, तीनों को, चारों को आप सेल के लिए ट्राई कर सकते हो। बाकी पंजाब की तरफ से अगर मैं सेल की बात करूँ तो आप जो यहाँ से मयंक अग्रवाल को सेल के लिए ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना, थोड़ा सा प्रॉफिटेबल लग रहा है। तो पाँच प्लेयर मैंने सेल के लिए आपको दिए हैं, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं। पोलार्ड की अगर मैं बात करूँ, देखो पोलार्ड का इतना ज़्यादा प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा, ऊपर नीचे रहते हैं। कुछ मैच ऐसे होते हैं जैसे कि दस में से लगभग पाँच मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, पाँच में फ्लॉप रहते हैं। वो भी गेम चेंजिंग मोमेंट पे कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता किस नंबर पे बैटिंग आएगी, कब कैसे बॉलिंग कर सकते हो। सो उस चीज़ का आप थोड़ा ध्यान रखना। बुमराह को होल्ड के लिए ट्राई कर सकते हो। देखो जयदेव उनादकट एक विकेट तक छटका सकते हैं क्योंकि इनके पास वेरिएशन है स्लोअर बॉल डालने का, सो उसके अकॉर्डिंग ये थोड़ा सा प्रॉफिटेबल बन सकते हैं। मुरुगन अश्विन की अगर मैं बात करूँ, एक विकेट तक ये भी चटका सकते हैं। अभी तक मुंबई के लिए अच्छा ही प्रदर्शन किया है। तो दोस्तों ये थी हमारी बाय सेल की पिक्स। अब हम बात कर लेते हैं प्रीमियम मल्टीबैगर पिक्स के बारे में कि प्रीमियम मल्टीबैगर में आप किसको ट्राई कर सकते हो। देखो प्रीमियम मल्टीबैगर में बहुत ही ज़्यादा शानदार बहुत ही ज़्यादा शानदार। देखो बेसिल थम्पी, अर्शदीप सिंह, वैभव अरोरा, मुरुगन अश्विन। अब अगर आपको एक चीज़ बताऊँ, पंजाब की टीम अगर पहले बॉलिंग करे, ठीक है ना, पहले बॉलिंग करे तो आपको क्या ट्राई करना, आपको अर्शदीप सिंह के साथ जाना है, ठीक है ना। उसके बाद जो सेकंड पिक होगी मतलब बैकअप के लिए तो मुरुगन अश्विन को ट्राई कर सकते हो। अगर मुंबई की टीम पहले बॉलिंग डाले तो देखो अर्शदीप सिंह को तो उस केस में आपको रखना ही रखना है। उसके बाद आप मैं आपको चेंजिंग बेसिल थम्पी का बताऊंगा कि बेसिल थम्पी के साथ आप जा सकते हो क्योंकि वो विकेट चटका सकते हैं। सो बेसिल थम्पी। बाकी देखो स्पिनर, मेरा जो मेन अगर मैं बात करूँ कि इस पर टॉस तो इंपॉर्टेंट रहने, नहीं रहने वाला प्रीमियम मल्टीबैगर में। अगर आपको सेफ तरीके से बताऊँ तो देखो स्पिन, स्पिनर भी रखो एक और एक फर्स्ट भी रखो। पंजाब का फर्स्ट, मुंबई का स्पिनर जो कि अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, सो इन दोनों को आप ट्राई कर सकते हो। मेरी जो फाइनल पिक्स है वो ये है। तो ये था आज का हमारा PREDICTION वीडियो। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना। बाकी Exchange22 application का डाउनलोड लिंक कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ मिल जाएगा, तो वहाँ से डाउनलोड कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।